तो मैं अभी गोधन अर्क की बात कर रहा था कि हर हर घर में गोधन अर्क होना चाहिए, हर घर में गोनाइल होना चाहिए। गोनाइल से घर के बाहर की गंदगी, बाहर का हाइजीन मेंटेन करना है आपको, सब एकदम क्लीन चाहिए, कोई जर्म्स, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस नहीं चाहिए। तो गोनाइल बाहर की सफाई के लिए और गोधन अर्क भीतर की सफाई के लिए। स्किन प्रॉब्लम्स, गोधन अर्क नीम की गोली के साथ। मोटापा, गोधन अर्क मेदोहरिया वेट गो के साथ। हार्ट की प्रॉब्लम, गोधन अर्क अर्जुन की घनवटी या हृदयामृत के साथ। लीवर की प्रॉब्लम, लिवोग्रिट गोधन अर्क के साथ। एक महीने में ही हेपेटाइटिस नेगेटिव, हेपेटाइटिस से लेकर के बाकी कॉन्स्टिपेशन, कोलाइटिस, तमाम तरह के एसिडिटी, गैस, सभी रोगों के लिए गोधन अर्क और लिवोग्रिट जबरदस्त। आर्थराइटिस के लिए गोधन अर्क और उसके साथ जैसा सिम्टम्स है, शरीर में सूजन बढ़ा हुआ है तो पुनर्नवादी मंडूर, शरीर के अंदर कई प्रकार के और यूरिक एसिड आदि के उपद्रव हैं तो चंद्रप्रभा या गोक्षरादि गुग्गल। शरीर में जो है टॉक्सिन्स दोनों काम एक साथ करते हैं ना, गोधन अर्क टॉक्सिन्स को भी निकालता है और शरीर को अंदर से अतीन्द्रिय आध्यात्मिक शक्ति देता है, अतीन्द्रिय शक्ति देता है। तो पीड़ा नील गोल्ड के साथ ले लो आर्थराइटिस। अब अस्थमा है तो थोड़े गुनगुने पानी में थोड़ा शहद और मिला लो और उसी के साथ ये ब्रोंकोम उठते ही खा लो, खत्म अस्थमा। ये गोधन अर्क ना, ये टीबी के लिए, कैंसर के लिए ही नहीं, ये जो अभी मोटापा से लेकर के तमाम चीजों के लिए ये परम औषधि है। ये तो गोधन अर्क तो हर घर में होना चाहिए, कोई घर ऐसा बाकी ना रहे जहां पर गोधन अर्क ना हो। एक का पुराना बुखार किसी भी दवाई से नहीं टूट रहा था, भीतर इन्फ्लेमेशन था, इंफेक्शन था, हमने गोधन अर्क पिलाया, किसी का एक दिन में, किसी का तीन दिन में, मैक्सिमम सात दिन में टूट जाता है। अब कहां बुखार और कहां गोधन अर्क, ये किसी किताब में लिखी हुई बातें नहीं है। Swami Ramdev को पचास वर्षों के इस जीवन के अभ्यास से पता लगी है, प्रैक्टिस से, प्रयोग से, रिसर्च से, साइंटिफिक वैलिडेशन से, अलग अलग प्रकार के। और मैं जितने लोगों से मिला हूं धरती पर, शायद ही कोई प्रत्यक्ष रूप से मिला हो, और किसका प्रयोजन से, Health के प्रयोजन से। हाँ, तो देखो, गोनायल से भीतर की शुद्धि, घर की शुद्धि, और गोधन अर्क से अंदर की शरीर की इंद्रियों की चित्त चेतना आत्मा तक को शुद्ध करता है। तो बड़ा अब लोग प्रयोग तो करने लगे, अच्छी बात है, चलो।